हेलो एब्रिवान स्वागत आप सभी का स्टे मेचिकल हिंदी पे मेरा नाम है वैशाली और फ्रेंग्स यह जो रीडिंग है यह एयर साइन के लिए है मतलब आपके लिए जैमिनाई लिब्रा एक्वेरियस आप लोग के लिए यह रीडिंग है कि जून मंत में आपकी लाइफ राइजिंग के हिसाब से आप वहां से ही चला कि वीडियो को देख सकते हैं और फ्रेंज अगर आप परस्नल रीडिंग कराना चाहते हैं तो उसके आप मुझे मेरे इंस्ट्राग्राम पर फॉलो कर सकते हैं या फिर आप मुझे मेरे वाट्साम नम्बर पे मेसेज करके पर सब्सक्राइब करेगा और लाइक और शेकर ना बिल्कुल मत भूलेगा तो चली आप लोग की रीडिंग में स्टार्ट करती हूँ तो चली देखते हैं कि मेजर एनरजी क्या रहेगी आपकी इस मन्त के अंदर जेमिनाई जून के मन्त में क्या आने वाला है यूनिवर्स वाओ टेन ओफ काप्स बहुत अच्छा काड़ है जेमिनाई ये मन्त आपके लिए काफी अच्छा जाएगा फोर ओवांस कुछ लोग के लिए मुझे बहु यूनियन मुझे दिख रही है कि अगर किसी के साथ रिष्टे खराब है रिलेटिव के साथ ये फैमिली में कहीं भी तो बातचीत बन सकती है जो कार्ट के अंदर यहाँ पर जो दिख रहा है आप लोग के लिए तो चलिए देखते हैं कि करियर में क्या आने वाला है जेमिन ही आप लोग के लिए इंट्यूटिव मेसेज आ रहा है मुझे दाट बी कॉन्फिटेंट रहेंगे जितना अपने करियर में चीज़ें आपके लिए उतनी ही अच्छी रहेगी फ्लीस फिनिवर्स फ्लीस हिल्पी तो हिल्प दें जेमिनाई सान मून राइजिंग इनके करि आपके लाइफ में जो कुछ भी चल रहा है स्पेशली आपके करियर में कई न कई वह आपको हेल्प कर रहा है और जाधा अपनी स्पिर्च्वालिटी से कनेक्ट होने में अपनी इंट्यूशन अपनी अंतर आत्मा को समझने में और सही डिफीजन लेने में जो एक कार्ड म लोग अभी 12 करके निकले हो आगे ग्राजुएशन या पोस्ट ग्राजुएशन के लिए सोच रहे हो तो कुछ लोग की मुझे यहां पे करियर फील्ड में चेंज दिखाई दे रहा है जो की बहुत अच्छी तीज दिख रही है उसके लावा जो लोग जॉब कर रहे हैं आ उसमें आपको थोड़ा वेट करना पड़ेगा थोड़ा इंतजार करना पड़ेगा जो यहां कार्ड में दिख रहा है पीज ओफ पेंटिकल रिवर्स में है अगें इट्स टेलिंग मी थोड़ा सा फाइनेंस इसको लेके मंथ मुझे आपके लिए बहुत जादा अच्छा जो है वो नहीं दिखाए दे रहा है but it don't worry because I really feel कि बाकी की कार्ड बहुत अच्छे हैं आपका टाइम बाकी के कंपेरिटिवली काफी अच्छा चल रहा है इस मंथ हो सकता है कि आप अपने इनर सेल्फ पे जादा वर्क करें मतलब कि अंधरूनी चीजों पर वर्क करें अप लोगों के लिए जैमनाई sun moon rising universe क्या advice देना चाहते हैं आप इन लोगों को freedom वाव क्या advice देना चाहते हैं करियर को लेके इन लोगों को करियर को लेके क्या बताना चाहते हैं trust amazing so definitely आपको trust करने की ज़रत है कि आपके जो भी काम है वो सारे पूरे होंगे and freedom का कार्णा मुझे आप अगेन बता रहा है कि जब आप अपनी अंतरहात्मा की सुनोगे ना अपनी intuition को follow करोगे वो आपकी जो spiritual journey अभी इस महीने चल रही है काई ना काई वो आपको बहुत help करेंगी अपने आप से connect होने में और देखे क्या होता है कि जह हम अपने आपको अच्छी तरीक से सम important होने वाला है reason मुझे नहीं पता but cards में मुझे feel हो रहा है September August बहुत important होने वाला है and अगले साल January and February March okay so reason मुझे नहीं पता universe बता रही है तो definitely कोई बात होगी जो आपको बताई जा रही है चल यह देखते हैं अब आपकी love life में क्या आने वाला है okay so Gemini इस मन कोई Taurus आपकी life में आ सकता है या Aquarius Taurus, Aquarius या Virgo बहुत strong आ रहा है okay so let me see की please universe help me to help them Gemini की love life में क्या आने वाला है Gemini sun moon rising June में इनकी love life में क्या आने वाला है we have the card page of pentacles eight of cups we have the star card okay और bottom of the deck जो है हमारे पास है वो king of pentacles है एक और card निकाल लेते हैं okay so यहाँ पे devil का card आया है थोड़ी से में love cards भी निकालूँगी please universe क्या आने वाला है इनकी love life में we have the card unconditional love passion वाव पैशन का card है और devil भी है यहाँ पे heart broken okay wedding rings वाव तो कुछ लोग लिए good news है जो card बता रहा है बाकी लोग के लिए मुझे healing बहुत important दिख रहा है Gemini किसी चीज को छोड़ के आप आगे बढ़ रहे हैं life के अंदर कोई person हो सकता है कोई बात हो सकती है या पास की कोई खराब memory हो सकती है जो आपकी love life में problem बन रहे हैं उसको छोड़ के आप आगे बढ़ सकते हैं star card मुझे दिखा रहा है बहुत healing बहुत healing मुझे दिख रही है आप लोग लिए एक नई शुरुआत आते होई दिखाए दे रही है कुछ लोग किसी toxic connection से बाहर आते होई भी मुझे दिख रहे हैं जो card बता रहा है शायद आप किसी passionate connection में थे जहाँ पे you know sexual चीज़े काई दे रहे हैं उस connection में से यहाँ पे जो card है वो है heartbroken जिस पे लिखा है deeply hurt, sad, separation, breakup, feeling, lost, grieving, mourning, again यह card मुझे बता रहा है कि आप किसी चीज़े से देखो हम जब भी हील होता है सबसे पहले बात तो healing ना कोई बहुत comfortable चीज़ नहीं होती है जैसे लोग को लगता है कि अगर आ आप उसको महसूस करोगे और जब आप उन सारी feelings को emotions को महसूस करोगे तो क्या होगा? painful होगा, right? तो वही चीज़ होती है healing but बहुत important चीज़ है because जब तक आप उस चीज़े को clear नहीं करोगे ना तो बहुत problems आती है life के अंदर यहाँ पे card है unconditional love, self love, so definitely अपने उपर आप जो है focus करेंगे जो card बता रहा है affection, attraction, passion, passion मुझे ऐसा भी लगता है कि कुछ नए लोगों से बातचीट भी होगी आपको, काई ना कई एक दुनिया को देखने का नजरिया बतलेगा, love को देखने का नजरिया बतलेगा इस महीने के अंदर बहुत अच्छी एक healing energy आ रही है, बहुत soothing energy आ रही है मुझे, तो चलिए देखते हैं कि universe आपको advice कह देना चाहती है थोड़ा सा ना काम रहिएगा इस मन्त के अंदर, मतलब कि ये नहीं कि कुछ परिशानी है, दिक्कत है, तो anxiety में आके या आप कुछ उल्टा फुल्टा decision ले रहे हैं, ये किसी को कुछ गरत बोल रहे हैं, ऐसा कुछ मत करेगा, अच्छा रहेगा आपके लिए, otherwise आपको बा निकल रहे हैं, किसी चीज को चोड़के आगे बढ़ रहे हैं, ताकि आपकी healing हो रहे हैं, कुछ new attract कर पाओ, वो ही ये कार्ट बता रहा है, कुछ लोग कि यहां पर राहू की महा दशा हो सकती है, या अंतर दशा हो सकती है, जो चल रही है, कार्ड में जो मुझे फील हो रह हैं, बहुत अच्छा कार्ड आया है आप लोग के लिए, अगर ये reading आप लोग से match होती है, तो मुझे ज़रू बताएगा comment section box के तुरू, आप और भी spiritual related चीज़े जानना चाहते हैं, या अपना personal reading कराना चाहते हैं, जो की paid होती है, तो आप मुझे या तो instagram पर message कर सकते हैं या फिर मुझे मेरे whatsapp नमा पर भी contact कर सकते हैं, और crystals या tarot cards के बारे में जानने के लिए, again, instagram जो है वो दे रखा है मैंने, so thank you so much, have a nice day Hi everyone, so ये जो reading है, ये तुला राशी वालों के ले हैं, लिब्रा राशी वालों के ले हैं, चले देखते हैं, इस मन्त की overall energy आपके ले क्या होगी लिब्रा, तुला, sun, moon, rising, please universe बताए, जोन के मन्त में इनके life में क्या आने वाला है, please universe help me to help them, क्या आने वाला है We are the four of wheels, star card, वाव लिब्रा, healing time चल रहा है, बहुत अच्छा time चल रहा है, अगर आपको कोई health issue है, तो काफी राहत मिल सकती है, आपको इस मन्त के अंदर हो सकता है, कि बहुत टाइम से आपको कोई अच्छा doctor नहीं मिल रहा, इस मन्त आपको कोई अच्छा doctor या कोई help कर सकत तो I would suggest कि पहले 5 minute वेट करें, रीडिंग देखें, फिर भी नहीं करता है, तो आप किस और परसन की रीडिंग देख सकते हैं, या personal रीडिंग करा सकते हैं 4 of years मुझे यहाँ पर बताता है, कि आप में से कुछ लोग किसी तरीके के अपनी सोच को पकड़के बैठे हो, या तो किसी connection को पकड़के बैठे हो, कोई भी चीज हो सकती है, जो आपके लिए बहुत जादा अच्छी नहीं है, कहते हैं कि अगर आप किसी चीज से बहुत ज प्लीज करने वाले हैं, देखें, जनरल रीडिंग है, किसी के लिए कुछ भी हो सकता है, तो मैं स्पैसिफिकली तो यहाँ पर नहीं आ रहा, तो चले देखते हैं कि बाकी कार्ट के तरू कि आपके करियर में क्या आने वाला है इस मन्त, लेट मी सी, प्लीज उनिवर, जू ओ माई गॉड, जू आपके किसी तरुकी की कोई सोच है, और मुझे ऐसा लगता है कि आपका, आम रिली सॉर्य अगर पीचे से नॉइज आ रही हो, कोई पास्ट लाइफ का कर्म है, अगर आपके पास्ट लाइफ में बलीफ करते हैं तो, यह कार्ट जय मुझे बहुत बहुत हेल्प कर रहा है, बहुत अच्छे काड़ आई है, डेस्टनी बहुत इंपोर्टन्ट रोल प्ले कर रही है, जो मुझे आपके काड़ बता रहे हैं, कर्यर के अंदर भी, आपको किसी चीज के लिए प्रपईयर किया जा रहा है, आगे जागे जिसके आपको बहुत result मिलेंगे especially मुझे next year का दिख रहा है आप लोगों के लिए चलिए देखते हैं एक और card please universe इनके career में क्या आने वाला है moon कितने सारे major अकाना से आपके लिए लिब्रा बहुत important month होने वाला है या आप लोगों के लिए किसी न किसी तरीके से जो cards में मुझे यहाँ पर दिख रहा है कुछ लोग लिए मुझे ऐसा लगता है या तो अचानक से आपका कोई काम जो है वो बनने वाला है जो आपने सोचा था कि वो बनेगा नहीं बहुत time से अटका हुआ था जो मुझे cards में दिख रहा है कई न कई emotions जो है न वो आपके उपर थोड़े से हावी पर सकते हैं but confident रहेगा तो चीजें जो है वो काफी अच्छी तरीके से आगे बढ़ेंगी मुझे ऐसा लगता है कि इस मन्त काफी जो भी रुकावट है आपके career job work में आ रही है वो काफी हद तक हतम होने वाली है धीरे धीरे करके और यहाँ पर थोड़ा सा मुझे negativity भी दिख रही है कि आपकी कोई सोच है मतलब की डर है भै है किसी चीज को लेके उन पर आप इस मन्त work करने वाले हैं तो work जो है वो किसी भी तरीके से हो सकता है किसी भी तरीके का आपको lesson जो है वो इस मन्त मिल सकता है बट Trust me Libra इस मन्त अपनी intuition अपनी अंतर आत्मा पे आप बहुत trust करिएगा विश्वाश करिएगा क्योंकि कार्ड जो है न वो मुझे बताते हैं कि ये मन्त आपके लिए बहुत important है किसी भी तरीके से तो अपनी intuition पे बहुत ध्यान दीजेगा क्योंकि वो आपको हमेशा सही advice देती है Always remember जब भी कोई दिक्कत हो life में और कोई tarot card reader ना हो astrologer ना हो या आपके पास इतने अच्छे finances ना हो कि आप किसी को consult कर सके तो हमेशा और हमेशा अपनी अंतरात्मा की आवास सुनिये उससे अच्छा guide और advisor जो है वो कोई भी नहीं हो सकता तो चलिए देखते हैं कि universe आपको advice क्या देना चाहती है Please universe क्या बताना चाहते है आप में से कुछ लोग मुझे ऐसा लगता है कि किसी ऐसे career में है जो आपको पसंद नहीं है आप उसको change करने वाले हैं कुछ change लेके आने वाले हैं उसके अंदर देखो change बोला और change का card आगया See I told you So definitely कोई change जो है वो आने वाला है Universe भी आपको यही sign दे रही है Trust, definitely trust विश्वाश करने की बहुत जरुवत है क्योंकि चीजें जो हैं वो आपके ही favor में हो रही है कुछ भी हो रहा है सब कुछ आपके favor में हो रहा है जो आपको आप ही समझ नहीं आ रहा but definitely कुछ टाइम बाद आपको समझ में आएगा especially 4 months यहाँ पर बहुत important है 4 और 3 months के अंदर कुछ न कुछ आपको जीवन में clarity मिलने वाली है अपनी life को लेके जैसे कि अगर आपको confusion चल रही है न तो उस चीज में आपको एक रस्ता जो है Libra Sun Moon Rising Please Universe इनके love life में क्या आने वाला है June के month के अंदर Libra Rashi वालों की love life में क्या आने वाला है We have the Ace of Wands reverse में Okay और Ace of Swords जो है वो सीधा आया है Upright Then we have the Nine of Cups Okay Please Universe यह Ace of Wands reverse में क्यों आया है Okay Eight of Pentacles कोई चीज अटक रही है आपकी love life के अंदर जिस पे आपको work करने की जरुवत है और वो धीरे धीरे ही आगे बढ़ेगी कोई decision भी आप important इस month ले सकते हैं अपनी love life के अंदर Family के साथ अच्छा time spend कर सकते हैं जो cards में दिख रहा है Please Universe कोई family में कोई अच्छी good news आपको मिल सकती है क्या आने वाला है इनकी love life में Libra Sun Moon Rising We have healthy choices Making healthy choices In love And in life Self love, self care, being happier So definitely self love पे काफी जोर रहेगा, काफी importance आप दोगे उसके लावा मुझे help पे भी लग रहा है जो मैं आपको starting में भी बताइए कि अपनी help पे आप ही आप ध्यान दोगे Board, receiving what you need Progression, arriving, moving on, closure issues तो ये काड़ मुझे बताता है कि आप कुछना-कुछना effort लेके धीरे-धीरे अपने उपर work करके आगे बढ़ने वाले हो अपनी life के अंदर जो look single है मुझे ऐसा लगता है कि इस मन्त आप काफी जादा अपनी चीजों पे focus करने वाले हो अपना self love मुझे याँ बहुत important दिखाई दे रहा है कोई बहुत major decision भी लेने वाले हो चाहे आप relationship में हो या नहीं हो उसके लावा मुझे याँ पे यह दिखाई देता है कुछ लोगों के लिए कि आपकी या तो career love life में कुछ issues आ रहे हैं बात्चीत आगे नहीं बढ़ पा रही है तो इसलिए आप लोग अपनी career placement जादा focus कर रहे हो अपनी health placement जादा focus कर रहे हो कुछ लोग अपनी partner से separation में भी हो सकते हैं career की वजा से ये भी मुझे कार्ड में या पर दिखाई दे रहा है आप लोग के लिए इनकी love life में universe क्या आने वाल है लिपरा कार्मिक relationship ओके सो definitely letting go and moving loving you sorry I'm really sorry letting go and loving you या पर लिखा है तो यह मुझे again boat के कार्ड से दिख रहा है कि किसी पुरानी connection से जो unhealthy है उससे आप लोग बहर आ रहे हो जो कार्ड में दिख रहा है या toxic चीजे हैं अगर आप बहुत टाइम से single है या कुछ ऐसे relationship में थे जो आपके लिए अच्छे नहीं है तो उनसे बहर आके अब आप healthy choices अपना रहे हो अपने उपर work कर रहे हो यह इस month होने वाला है चलिए देखने कि universe आपको advice क्या देना चाहती है लिब्रा please universe लिब्रा राशी वालों का आप लोग advice क्या देना चाहते हो क्या advice देना चाहते हो okay लिब्रा देखो क्या लिखा है यहाँ पर don't let your past hold you back अपने past की वज़ा से past पे ना रहे पीछे ना रहे आगे बढ़ने का समय आच चुका है या तो आपका केतु की दशा चल रही है या आपकी शनी की दशा चल रही है जो कार्ड मुझे यहाँ बता रहा है past से भाहर निकलने का time आ चुका है past के energy में जादा time रहोगे तो अच्छा नहीं होगा और यहीं मुझे यहाँ पर सारे कार्ड जो है वो दिखा रहे हैं कई न कई आप अपनी energy इस मन जो है वो balance करने वाले हैं तो अगर यह reading आप लोगों से match करती है तो प्लीज मुझे comment section वाक्स के थूरू जरूर बताएगा वीडियो को like and share करना बिल्को भी मत भूलेगा चैनल को subscribe कर लिजेगा ताकि आगे आने वाली readings आपको पता चलती जाए and again आप मुझे मेरे instagram पर या whatsapp पर message कर सकते हैं Thank you so much, have a nice day We have the card temperance, eight of swords और knight of cups Okay, तो मुझे ऐसा लगता है कि बहुत टाइम से आप किसी परिशानी में हैं जो सिफ हो सकता है आपका दिमाग का stress हो, anxiety हो किसी चीज को लेके overthinking कर रहे हैं, confusion में हैं अब आप इस मांद उस चीज से बहार आने वाले हैं जो कार्स में मुझे दिख रहा है बढ़ हाँ, शुरू का एक हफता हो सकता है, आप परिशान रहे हैं इस मन्त का जो कार्डी बताता है Temperance का कार्ड मुझे बताता है कि एक energy में momentum आने वाला है मतलब कि energy आपकी balance होने वाली है बहुत ज़्यादा past में नहीं रहोगे बहुत ज़्यादा future में नहीं रहोगे present में आप मुझे जीते हुए दिखाई दे रहे हो उसके लावा मुझे ऐसा भी लगता है कि आप अपने भवनाओं पर emotions पर बहुत work करने वाले हो Aquarius इस month के अंदर जो कि बहुत अच्छी चीज मुझे दिखाई दे रही है क्योंकि कई न कई हो सकता है कि आप emotionally थोड़े से unbalanced हो थोड़े से निराश हो या किसी चीज को लेके परिशान हो अब आप उस चीज पर work करने वाले हो जो कि आपकी emotional maturity होगी कि आप emotionally समझदार और मैचौर बरोंगे जो कार्स में दिख रहा है चलिए देखते हैं कि करियर में क्या है overall प्लीस universe उनकी करियर में क्या आने वाल है मुझे ऐसा भी दिखता है कि अगर आपकी किसी person से टकरार चल रही है या बातचीत नहीं हो रही है तो चीज़े ठीक होने वाली है better होने वाली है for some of you guys not for everyone obviously इनकी करियर में क्या आने वाला है Aquarius Sun Moon Rising Aquarius Sun Moon Rising Death Card in Reverse करियर में इनके क्या आने वाला है universe 3 of Pentacles in Reverse यहाँ पे हमारे पास है 4 of Swords करियर में जो मुझे Aquarius आप लोग के लिख रहा है मुझे ऐसा लगता है कि कुछ लोग के लिए 2% के लिए सब के लिए नई है तो अपने लिए सोच के stress मत लीजेगा जो मुझे कार्ड में आ लग रहा है कि आप लोग को एक तो देखो कि करियर में issues बहुत आ रहे हैं problems बहुत जादा आ रहे हैं जो भी काम करना चाहरे है वो काम बन नहीं रहे है जो कार्ड में मुझे यहाँ पर दिख रहा है प्लीस विए वास इनकी करियर में क्या आने वाला है night of wands in reverse तो on and off आपकी करियर में चल रहा है कभी अच्छा होता है कभी खराब होता है इस तरीके के चीज़े मुझे आपकी करियर में इस मन्त जो है वो चलते होई दिखाए दे रही है एक on and off energy है death card reverse में मुझे बात करता है transformation again करियर में हो सकता आप किसी चीज़ को लेके परिशान है तो death card यहाँ पर बात करता है किसी चीज़ की ending लेकिन देखे कि यह card जो है रिवर्स में आया है तो intuitively मुझे लगता है कि इस मन्त में वो चीज़ खतम नहीं होने वाली है थोड़ा सा आगे भी खिच सकती है लेकिन बहुत अच्छा card है कि four of swords आया है जो की बात करता है healing की किसी चीज़ को लेके परिशान है करियर के अंदर परिशानी इस मन्त मुझे दिख रही है आप लोगों के लिए पर ऐसा भी लगता है कि वो जो चीज़ है वो बहुत जल्द खतम भी होने वाली है और king of pentacle definitely वो चीज़ बहुत जल्दी खतम होने वाली है कि हो सकता है कि या तो आपको ऐसा काम कर रहे हो जो शायद आपको जिससे stability नहीं मिल रही है या फिर आप किसी ऐसी जगा में फसे होए हो जहां पर आपको उतना कुछ नहीं मिल रहा जितना आप deserve करते हो या फिर आप कुछ भी नहीं कर रहे हो इस टाइम और सीस को लेके बहुत परिशान हो बढ़ ट्रस्ट मी हर एक सीस का एक reason होता है जो कार्ड मुझे यहां पर बता रहे है बहुत जल्द आपको मुझे मतलब ऐसा दिखता है कि बहुत जल्द आप इस जगा पर पहुँचोगे इस king की जगा पर जहां पर आपको बहुत stability मिलेगी और आप जो चीज़ चाहते है career में वो चीज़ आपको definitely मिलेगी चलिए देखते हैं कि आपके लिए message क्या है ऐसा लगता है कि कोई job change कर रहा है कोई job छोड़ रहा है या job जा रही है ऐसा कुछ भी मुझे यहाँ पर दिख रहा है please to universe help me to help them to guide them to heal them क्या advice देना चाहते है career को लेके निराश मत होई है सबसे पहला तो यही message है निराश होने की जरुद बिल्कुल भी नहीं है आप लोगों को क्या आने वाला है इनकी career के अंदर fiery climax approaches वाओ again कोई चीज जो है cycle जो है वो end होने वाली आपके career के अंदर जो बहुत अच्छी चीज है don't let your past hold you back तो हो सकता है कि आप past की वज़र से भी परिशान है कि past में career में अच्छा नहीं रहा चीज़े अच्छी नहीं हुई इस वज़ा से आगे नहीं बढ़ पा रहे है decision नहीं ले पा रहे है ऐसा लग रहा है कि आप जो बिशीजन लोगे वो गलत ही होगा क्योंकि past में भी ऐसा ही हुआ था please इन चीज़ों पर आप time आगया कि आप walk करें अगर आप बिल्कुल भी positive नहीं सोचें यह तो देखो भगवान भी कुछ नहीं कर सकता है तो यह चीज़ जो है वो कार्णे आपे बता रहे है चले देखते हैं अब आपके love life में क्या आने वाला है चले फिरेंज देखते हैं कि love life में आपके क्या आने वाला है पहले में सारे कार्ण जो है वो निकाल लेती हो please universe, Aquarius राशी वालों के लिए क्या आने वाला है Aquarius कोई change जो है वो आपके love life के अंदर आने वाला है इस month के अंदर जो कार्ण में मुझे feel हो रहा है please universe, इनकी love life में क्या आने वाला है please हमें बताए we have king of pentacles, page of wands so magician का कार्ण reverse में आया है three of swords, eight of cups और bottom of the deck हमारे पास है यहाँ पे three of wands, इसको में यहाँ रख देते हूँ please universe, इनकी love life में क्या आने वाला है June के मंद के अंदर girl with a snake, okay butterfly, sorry dragonfly और यहाँ पर है हमारे पास the golden mirror, okay चले एक card जो हमें रीट कर लेती हूँ तो girl with snake पर यहाँ पे लिखा हुआ है impact and narcissist paradigm being charmed or used enable boundaries, okay उसके बाद हमारे पास यहाँ पे self observed, narcissist, one side relationship love bombing, okay, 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 got it देखो, सबसे important चीज़ जो मुझे लग रही है जो लोग specially single है उन लोगों के लिए single नहीं भी है, relationship में तो भी कोई person आपकी life में ऐसा आ सकता है जो आपको बहुत अच्छा बनके दिखाए बहुत sweet बनके दिखाए but trust me, उस person की बातों में बहुत जादा मत आना है action देखनो, उस person की actions क्या है क्या वो जो बोल रहे हैं, उस तरीके से behave कर रहे हैं क्योंकि हो सकता है कोई person आपके life में ऐसा आए जिसकी intentions आपको लेकि ठीक नहीं है जो मुझे cards बता रहे है and कही न कहीं आपको एक lesson भी सिखाया जा रहा है कि अपने इर्द गिर्द अच्छी boundaries बनाए मतलब की अच्छी boundaries का मतलब होता है कि कोई person आपके लिए अच्छा नहीं है आपके लिए toxic है या आपको disrespect कर रहा है आपके इज़त नहीं करता कुछ गलत बोल रहा है तो उस person किसे अपने आपको बचाएं अपने लिए boundaries create करें कोई ऐसा काम करने के लिए कह रहा है जिसके लिए आप comfortable नहीं हो तो मना करना सीखो ना बोलना सीखो बहुत important है ये ये चीज मुझे यहाँ पे cards के लिए आ रहे है किसी में भी relationship में भी हो सकता है अगर आप normal relationship में भी है तो कोई person नहीं भी आया है तो boundaries बनाना सीखो बहुत important है जो cards में दिख रहा है किसी भी connection में आने से पहले अगर आप already भी connection में हो तो कोई भी ऐसा decision मत लीजेगा अगर आप दोनो financially stable या independent नहीं हो इस मन कोई ऐसा decision मत लीजेगा शादी को लेके cards में जो मुझे यहाँ पर दिख रहा है कुछ लोग लिए मुझे ऐसा लग रहा है कि आप लोग इस मन्स जो है broken hearted है और कि इसी connection से बाहर आ रहे हैं बाहर निकल रहे हैं जो कि बहुत toxic था वो person आपको respect नहीं करते थे वो love नहीं देते थे जो आप deserve करते हो आप उसी से बाहर निकल रहे हो dragonfly का card जा हो मुझे यहाँ पर बता रहा है be light hearted finding out things coming to in light adopt change and heal again, बहुत healing का मुझे यह card यहाँ पर दिखाई दे रहा है काफी healing मुझे दिख रही है I'm really sorry अगर पीछे से noise आ रही हो तो and उसके अराबर मुझे cards में यह भी दिखाई दे रहा है कि यहाँ पर cards में बहुत strongly आ रहा है Aquarius की किसी भी person पर आग बंद करके trust ना करे इस महीने पर उस person के actions पर धान दीजेगा relationship में हो नहीं हो कुछ भी है यह important चीज आपके लिए आ रहे है क्योंकि आपको कुछ न कुछ ऐसा lesson सिखाया जा रहा है कि एक अच्छी boundaries बनाओ अपने आपको इज़द देना सीखो तब भी दूसरे लोग आपको respect देंगे चलिए देखते हैं कि आपके लिए advice काड क्या आ रहा है यहां पर please universe क्या advice देना चाहते है love life को लेकि we have the card flexibility again कुछ change आने वाला है उसके हिसाब से आपको भी change होने आपड़ेगा healing chaos वाउ देखे हो dragon blind में भी है मैंने आपको healing बताया था healing का card आ रहा है तो आपकी चीज से heal हो रहे हो and three of swords आया है past की कोई energy है या broken hearted हो कोई ऐसा connection था जिसमें आप बहुत दे रहे थे वो person कुछ नहीं कर रहे थे या फिर उस person ने आपको cheat किया कुछ भी ऐसा था उस चीज से आप इस month heal होने वाले हो जो card में मुझे यहाँ पर दिख रहा है तो अगर यह reading आप लोगों से match करती है resonate करती है तो मुझे जरूर जरूर बताएगा comment section box के through personal reading कर आने के लिए आप मुझे instagram पे message कर सकते या फिर आप मुझे मौटसेब पे message कर सकते हैं it's a paid reading and reading पसंद आई हो तो please channel को subscribe जरू करेगा like and share करना मत भूलेगा thank you so much